दोस्तों, अगर आप भी उमरान मलिक और suryakumar yadav को खतरनाक खिलाड़ी मानते हैं तो हमारी इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों, रफ्तार के सौदागर बने बड़े मैच विनर। भारत को आखिरी 3 गेंदों पर बचाने थे 4 रन, गेंदबाजी कर रहे थे उमरान मलिक, फिर हुआ चमत्कार। दूसरे वनडे मैच में खेला गया एक ऐसा रोमांचक सुपर ओवर जिसमें सूर्या के साथ मिलकर अय्यर ने चौके और छक्कों की झड़ी लगाकर 21 रन बना दिए। कैसे चेस करते हुए न्यूजीलैंड के लिए काल बने उमरान, तो आखिरकार कैसे आखिरी 2 गेंदों पर 2 विकेट लेकर उमरान ने भारत की झोली में डाला ये मैच। इस रोंगटे खड़े कर देने वाले सुपर ओवर का पूरा वीडियो हम आपको दिखाएंगे, लेकिन उससे पहले आप सभी को क्या लगता है कि उमरान मलिक और जसप्रीत बुमराह में कौन है सबसे घातक गेंदबाज? नीचे हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइए। दोस्तों, बरसात की वजह से रद्द होने की कगार पर खड़े दूसरे वनडे मैच में सुपर ओवर खेलने का फैसला किया गया, जहां भारतीय टीम को पहले बल्लेबाजी करने का मौका मिला और भारत के लिए 6 गेंदों के सुपर ओवर में तबाही मचाने के लिए आए दुनिया के नंबर 1 T20 बल्लेबाज suryakumar yadav, जिनका साथ निभा रहे थे श्रेयस अय्यर। इन दोनों खूंखार बल्लेबाजों का सामना करने के लिए आए न्यूजीलैंड के सबसे भरोसेमंद गेंदबाज टिम साउदी। साउदी ने सोचा कि वो उन दोनों बल्लेबाजों के सामने टिक पाएंगे, लेकिन उनकी इस गलतफहमी को पहली ही गेंद पर सूर्या ने चकनाचूर कर दिया। साउदी ने पहली गेंद इनस्विंग की थी, जिसे सूर्या ने मैदान के ऊपर से इतनी दूर मारा कि साउदी का तो मुंह खुला का खुला रह गया। बस फिर क्या था दोस्तों, शेर के मुंह में जैसे खून लग गया। अगली 2 गेंदों पर सूर्या ने लगातार 2 मैदान को चीरते हुए ऐसे चौके लगाए जिन्हें देखकर हेड कोच VVS Lakshman के भी होश उड़ गए। अंत में अय्यर ने भी ओवर की आखिरी गेंद पर एक तूफानी छक्का लगाकर भारतीय टीम का स्कोर 21 रन तक पहुंचा दिया और इस लक्ष्य को जीत सीरीज पर कब्जा जमाने के लिए न्यूजीलैंड के लिए बल्लेबाजी करने के लिए आए ग्लेन फिलिप्स के साथ पहले वनडे के शतक वीर टॉम लैथम, जिनके सामने गेंदबाजी कर रहे थे उमरान मलिक। लेकिन किसने सोचा था कि जो रफ्तार उनकी सबसे बड़ी बेहतरीन साथी थी वही उनकी सबसे बड़ी दुश्मन बन जाएगी। जी हाँ, आपको बता दें कि उमरान मलिक की 3 गेंदों पर ग्लेन फिलिप्स ने लगातार 3 खौफनाक छक्के लगाकर पूरे मुकाबले को पलट कर रख दिया। अब दोस्तों, ऐसा लगा कि मुकाबला भारत के हाथ से चला गया है, लेकिन आखिरी 3 गेंदों पर न्यूजीलैंड को जीत के लिए 4 रनों की जरूरत थी और बल्लेबाज फिर से एक छक्का लगाने के इरादे से खड़ा था। लेकिन इस बार उमरान मलिक ने अपनी घातक रफ्तार से इस बल्लेबाज को चारों खाने चित कर दिया, उन्हें क्लीन बोल्ड कर दिया और अचानक से एक बार फिर से मैच अपना रुख पलट गया। जिसके बाद अब 2 गेंदों पर जीत के लिए जरूरत थी 4 रनों की और बल्लेबाजी करने आए थे डैरी मिशेल। लेकिन उमरान मलिक ने ओवर की 5वीं गेंद पर इतनी खतरनाक यॉर्कर डाली कि बल्लेबाज अपना बल्ला नीचे ला पाता उससे पहले ही उसके तीनों विकेट मैदान पर बिखर गए और इसी के साथ ही उमरान ने भारत की झोली में इस जीत को डाल दिया था। न्यूजीलैंड को तो भरोसा भी नहीं हुआ कि ये मैच भारत जीत गया। पर दोस्तों, आपको क्या लगता है कि भारतीय टीम सीरीज को अपने नाम कर पाएगी या फिर नहीं? कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा और ऐसी ही खबरों के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को। धन्यवाद।